Hello everyone, welcome back to my channel Kammo dadhich kitchen recipe में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज़ आज आपके साथ में शेयर करूंगी बाजरे की राबड़ी की रेसिपी। एकदम देसी स्टाइल में बाजरे की राबड़ी बनाकर तैयार करेंगे और इस राबड़ी की रेसिपी को 15 मिनट में बनाकर तैयार करेंगे। राबड़ी हमारे पेट को ठंडा रखती है क्योंकि इसकी तासीर बहुत ही ठंडी होती है। अधिकतर राजस्थान के लोग गर्मियों में राबड़ी मॉर्निंग में पीना पसंद करते हैं और इस रेसिपी को बिना स्किप किए हुए आप इसको एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको इसकी रेसिपी स्टेप बाय स्टेप आसानी से समझ में आ जाए। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए राबड़ी की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। बाजरे की राबड़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज का कप लिया है। ये नॉर्मल खट्टी छाछ है और मैंने इसको छान लिया है ताकि इसमें जो भी रेसे हैं वो निकल जाए। और अब यहाँ पर बाजरे का आटा ऐड करेंगे। तो ये मैंने फोर टेबल स्पून बाजरे का आटा लिया है। ये ताज़ा आटा है, ध्यान रहे आप ज़्यादा पुराना आटा यूज़ ना करें क्योंकि आटा कड़वा हो जाता है, जिससे कि राबड़ी कड़वी बनेगी। और हाफ ग्लास मैंने यहाँ पर पानी ऐड किया है क्योंकि छाछ हमारी ज़्यादा खट्टी नहीं थी, इसलिए मैंने पानी का इस्तेमाल यहाँ पर कम यूज़ किया है। और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई गांठें ना रहे बाजरे के आटे की। और ये देखिए अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लिया है। तो अब यहाँ पर ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून नमक और हाफ टेबल स्पून सादा जीरा। ये मैंने कच्चा जीरा ऐड किया है और इनको भी छाछ में अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम ऑन कर दी है और गैस की फ्लेम को मीडियम पे ही रखा है। और यहाँ पर अब मैंने रख दिया है राबड़ी का पतीला और इसमें जब तक बॉयल ना आए तब तक आपको इसी तरह से राबड़ी को चलाते जाना है। अगर आप बीच में राबड़ी को चलाना बंद कर देंगे तो आपकी राबड़ी फट सकती है, तो इसलिए लगातार आपको बॉयल आने तक राबड़ी को चलाते जाना है। जैसे हम कढ़ी बनाते हैं और कढ़ी में बॉयल आता है, उसी तरह से हमने राबड़ी को चलाना है। तो ये देखिए राबड़ी में एक अच्छा सा बॉयल आ गया है। तो बस आप अब यहाँ पर राबड़ी को छोड़ सकते हैं और इसको मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए रख दीजिए। बीच-बीच में आप राबड़ी को चलाते रहे ताकि ये तली को चिपके नहीं। लगभग राबड़ी को 10 मिनट तक हमने पका लिया है। 5-6 मिनट के लिए राबड़ी को और पकने देंगे। आप देख सकते हैं पहले से राबड़ी बहुत ही ज़्यादा थिक हो चुकी है। तो बस इसी तरह से राबड़ी को चलाते हुए हम 5 मिनट के लिए और पका लेंगे।
तो राबड़ी यहाँ पर हमारी बनकर तैयार है, क्योंकि ये दिखने में काफ़ी थिक लग रही है और जैसे जैसे ये ठंडी होगी और भी ज़्यादा ये थिक होगी। तो बस इसी समय हम अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको नॉर्मल टेम्परेचर आने तक ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए नॉर्मल टेम्परेचर में हमने इसको ठंडा होने के लिए रख दिया था और इसमें एक पपड़ी आ चुकी है। ये जैसे जैसे प्रॉपर ठंडी होगी वैसे वैसे ये और भी थिक होगी। तो यहाँ पर एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये तैयार है हमारी राजस्थान की स्पेशल देसी स्टाइल में राबड़ी की रेसिपी। और बहुत ही इजी वे में मैंने आपके साथ में राबड़ी की रेसिपी शेयर की है। और जिनके पेट में बहुत ही ज़्यादा गर्मी है, बहुत ही ज़्यादा जलन रहती है, तो ये रेसिपी आप गर्मियों में ज़रूर बना कर ले। इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा और आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और आपका जो भी फीडबैक है मेरे साथ में कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और एक बेल आइकन आता है उसको प्रेस कर ले ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। मैं मिलूंगी आपको अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।